हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Hari Mirch Ki Subji। ये हरी मिर्च की सब्जी पर हम लोग इसको तुअर के दाल के साथ बनाते हैं। सब्जी थोड़ी तीखी रहती है पर बहुत ही टेस्टी है और इसको विदर्भ में, विदर्भ की स्पेशल सब्जी है। इसको विदर्भ में mirchachi bhaji कहते हैं और खानदेश में dal gandori. तो चलिए बनाते हैं हरी मिर्च की सब्जी। तो यहाँ पे मैंने ये तुअर की दाल ये हाफ कप ली है, ये मैंने अच्छे से धो के ली है। एक medium size का प्याज जो मैंने कट करके थोड़े से तेल पे भून के लिया है और ये हरी मिर्च, ये तीखी वाली हरी मिर्च है, ये आपको tuvar dal से आधी लेनी है। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप हरी मिर्च ली है। अगर आप कम तीखा खाते हो तो आप कम लीजिए। और ये भून के मैंने मूंगफली भून के लिए है और इसको ऐसे थोड़ा सा दरदरा पीस के लिया है, तो ये मैंने तीन टेबलस्पून लिया है। और ये आंबट चुका, आंबट चुका मैंने यहाँ पे थोड़ा कम लिया है। आप तुअर के दाल, जितनी तुअर की दाल उतना ही आंबट चुका ले सकते हो। अगर आपको पसंद नहीं हो आंबट चुका तो आप नहीं भी डाल सकते हो, बिना आंबट चुके के भी सब्ज़ी अच्छी लगती है। तो एक पॉट में यहाँ पे ये तुर दाल, उसमें ये मूंगफली, हरी मिर्च, आंबट चुका और ये प्याज, ये सभी एक साथ डाल के अभी इसमें हम पानी डाल देंगे और थोड़ा सा हाफ टी स्पून तेल डालेंगे तो ये अच्छे से पकेगी। तो सब्ज़ी अच्छे से पकती है तेल से। अभी इसको कुकर में पाँच सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी अभी पक गई है। तो इसको ऐसे रवी, रवी से आपको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। इस तरह से आपको इसको एकदम अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, बारीक कटा हुआ धनिया, ग्रेट किया हुआ सूखा नारियल दो टेबलस्पून, हल्दी, एक टीस्पून Garam masala और राई और जीरा। एक कढ़ाई में तेल गरम होने के बाद इसमें राई और जीरा डाल देंगे और फिर लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। इसको अच्छे से थोड़ा सा कच्चापन जाने तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें ये ग्रेट किया हुआ सूखा नारियल डालेंगे। इसको भी आपको एक मिनट तक भून लेना है। फिर ये बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, हल्दी पाउडर, और ये Garam masala. अच्छे से अभी इसको मिला लीजिए। अभी इसमें सब्ज़ी डाल देंगे। अच्छे से मिला लीजिए और इसमें अभी पानी डाल दीजिए। थोड़ा सा पानी डालिए पहले, देख लीजिए एक बार। और अगर आपको लगे और तो फिर और पानी डाल सकते हो। तो हम लोग थोड़ा सा और पानी डालेंगे। अभी नमक डाल देंगे। तो आपको ऐसी कंसिस्टेंसी सब्ज़ी की रखनी है। अभी सब्ज़ी को मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से होने दीजिए। अभी सब्ज़ी में दो तीन उबाल आ गए हैं। तो अभी हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। ये देखिए। अभी ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे। तो अभी हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। तो इसको ऐसे बहुत सारे salad, नींबू और गरम-गरम रोटी या आप ज्वार की भाकरी के साथ भी इसको सर्व कर सकते हो। अगर आपको पसंद हो तो इस पर नींबू लेके खाइएगा तो सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।